We can add then multiply Class हमारे पास यहाँ पर दो ग्रूप्स नजल आ रहे हैं आपको और इसके नमबर्स हैं 5 So हमने 2 टाइम 5 लिखा 5 प्लस 5 इस इकल टू 10 अब इसका एक मेथड और एक लास हमने 2 एक टाइम हमने 2 लिख दिया क्योंकि हमारे पास 2 ग्रूप्स थे और 5 इसके अंदर नमबर्स हैं So हमने 5 वन टाइम लिख दिया अब हम नमबर और ग्रूप्स को मल्किप्लाइ कर देंगे नमबर्स में 2 फाइब जा 10 Now second is We have 3 ग्रूप्स So we write 3 प्लस 3 प्लस 3 Each ग्रूप का नमबर हमने काउंट करना है क्लास 3 3 हमारे पास एच ग्रूप में 3 नमबर्स है और ग्रूप उफ नमबर्स में 3 है तो 3 प्लस 3 प्लस 3 is equals to 9 And the second method is Number of Groups Count number of Groups And multiply by each group हमने पहले number of Groups को Count करना है क्लाइब हमारे पास 3 ग्रूप्स है और एच ग्रूप में 3 हमारे पास है So 3 multiply by 3 Is equals to 9 3 3 is a 9 Okay Let's come to the next question We have 3 groups And each group has an 5 So we write 5 3 times 5 plus 5 plus 5 Is equals to 15 The second method is 3 multiply by 5 Plus We have 3 groups And each group has 5 So we write Count 1, 2, 3 3 groups हमारे पास ग्लास And each group में हमारे पास 5 numbers है So we write 3 multiply by 5 6 We have 3 नास बास प्लास 10 ×ес We have 3 इन पास प्लास 5 Elizabeth